नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग स्वास्थ्य विभाग के तरफ से बहाली प्रक्रिया को लेकर जो नई सूचनाएं आ रहे हैं उनके बारे में हम लोग डिटेल्स में जानेंगे। जिस तरीके से आप लोग BTSC ANM का इंतज़ार कर रहे हैं 10709 का, और स्वास्थ्य विभाग के तरफ से कुछ पोस्टों पर बहाली की जो प्रक्रिया है वो शुरू कर दिया गया है और उसमें जल्द इन पोस्टों को बहाली प्रक्रिया शुरू हो रहे हैं। ANM की अब बहाली प्रक्रिया होने जा रही है, कब से शुरू होंगे और आप लोग इसके लिए कितना तैयार है, क्योंकि 24 में जिसको नौकरी लेना है उन सारे कैंडिडेटों को तो तैयार रहना ही पड़ेगा। तो आप लोगों का क्या कुछ प्रिपरेशन है, कितनी तैयारियां हैं, आप लोगों को अपने जॉब को लेकर कितने आप लोग सतर्क हैं, ये आपका मायने रखता है। आप अपने जॉब के लिए क्या कुछ कर रहे हैं, क्योंकि इन पोस्टों पर बहाली की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, जो कि आपको मतलब कि इसी महीना से अब दो नौ से को इन पोस्ट पे चार को, इसको छः को, इस इस पोस्ट पे आपको नौ को मिल रहा है, बहुत सारे पोस्ट पर शुरू कर दिया गया है। और इसको लेकर राज्यपाल जी द्वारा भी जो कि आदेश जारी कर दिया गया है, उसी को अब फुलफिल किए जा रहा है, जिसमें कि बहुत सारा पद है, स्टाफ नर्स का है, ANM का है, स्टाफ नर्स का तीन हज़ार यहाँ पर दिख रहा है, और भी बहुत सारे डिपार्टमेंट में ANM का भी है। तो इन सब पर हम लोग डिटेल्स में जानेंगे भी, लेकिन अब जो बहाली के प्रोसेस होंगे उन सब में एग्ज़ाम है, तो सब में एग्ज़ाम है तो आपका तैयारी भी होनी चाहिए। और हम आपको डेली क्लासेज चला रहे हैं, और जिसमें कि कल हमने आपको जैसे मिडवाइफरी का क्लास चल रहा है तो उसी का जो BTSC ANM में पूछा गया क्वेश्चन था, आप लोग जो एग्ज़ाम दिए थे उसका क्वेश्चन करवाया, और हमारे ही नोट्स से सारा क्वेश्चन टॉपिक से मिल रहे हैं। जो जो टॉपिक होंगे उन सारे टॉपिक का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करवाते जा रहे हैं, जिससे कि आपको आइडिया लगे कि यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, और आप देखें भी कि इस नोट्स से कितना परसेंट क्वेश्चन आपको मिल रहा है डायरेक्ट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में। तो ज़रूर आप लोग इस नंबर पर कॉल करके व्हाट्सअप करके क्लास ज्वाइन करिए। एक बार आप लोग क्लास ज्वाइन करिए और निश्चित रूप से आपका एग्ज़ाम निकलेगा, इसकी गारंटी मेरी है। क्योंकि इसमें हम आपको बहुत सी जैसे टेस्ट सीरीज हो गया, पीडीएफ, नोट्स, क्लासेस तो डेली मिल ही रहा है। तो इस तरीके से आप लोगों को तैयारी होनी चाहिए अगर 24 में जॉब लेना चाह रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि इन पोस्टों को जो फुलफिल किए जा रहे हैं, इसमें ज़्यादा वैकेंसी नहीं था, एक दो एक दो करके सब में देख रहे हैं ना, एक एक करके था, इसलिए इसमें इंटरव्यू निकाला गया था। या तो इंटरव्यू लिया और ज़्यादा पोस्ट रहेंगे, जैसे कि आप लोगों का ANM का तो एक दो तो आएंगे नहीं, जैसे पीएमसीएच में ही आएंगे तो उसमें भी बहुत सारा वैकेंसी है। स्वास्थ्य मिशन के तहत तेरह सौ आ रहे हैं। फिर उसके बाद हम बात करें तो तीन हज़ार इसके तहत दे रहा है, और इसमें तीन हज़ार दे रहे हैं। उसके बाद पंद्रह हज़ार आपको अलग से मिल रहे हैं। तो इतने सारे बहालियाँ होने हैं और इन सब में एग्ज़ाम होंगे, तो जिसका प्रिपरेशन होंगे उसी को मतलब कि होगा। आप देख सकते हैं कि state health society of Bihar के तरफ से ये सारा कुछ डिटेल्स जारी किया गया है।
तो आप लोग अब अपनी तैयारियां में लग जाइए, क्योंकि ज़्यादा समय अब आपको मिलेंगे नहीं। इसकी सारी प्रक्रिया कुछ दिन पहले ही हुआ था और तुरंत इंटरव्यू के लिए बुला दिया गया। इसी तरीके से आप लोग का भी फॉर्म फिलिंग तुरंत होंगे और उसके जस्ट बाद आप लोगों को जो बहाली का प्रोसेस होंगे उसका एग्ज़ाम शुरू कर दिया जाएगा और एग्ज़ाम में ज़्यादा समय मिलेंगे नहीं, इसलिए आप लोग अभी से अपनी प्रिपरेशन में लग जाइए, चाहे वो संविदा वाले हैं चाहे फाइनल ईयर का स्टूडेंट है, क्योंकि फाइनल ईयर भी एलिजिबल रहेंगे। आप लोगों का रिजल्ट तब तक आ जाएगा और रिजल्ट आ जाते हैं तो आप फॉर्म भर सकते हैं। तो ज़रूर आप लोग भी अपनी तैयारी में लग जाइए। आप लोग अभी कॉलेज से निकले हैं, आपकी तैयारी और भी बेहतर होंगे। तो और आगे की जो इन्फॉर्मेशन आएंगे वो सारी जानकारियाँ हम आप तक ज़रूर पहुंचाते रहेंगे और इसके लिए आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें, जिससे कि आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस बिल्कुल भी नहीं होती।